Hello everyone, welcome back to my channel. आप सभी लोग कैसे हैं? I hope आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। और आज की वीडियो आज की जो वीडियो होने वाली है वो होने वाली है Facewash के रिव्यू के बारे में। प्रोडक्ट की मैं रिव्यू की बात कर रही हूँ वो है Good Vibes का रोज़ ए foaming face wash. ये मेरी एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने रिक्वेस्ट करा था, उसके चलते मैंने ये इसको परचेज किया था। तो इसका मैं कंपैरेटिव वीडियो ऑलरेडी डाल चुकी हूँ, बट इसका सेपरेट एक पर्टिकुलर रिव्यू रह गया था जो कि मैं इसको लाइक टू मंथ यूज़ करने के बाद अभी रिव्यू आपके लिए बना रही हूँ। सो फर्स्ट मैं आपको बताने वाली हूँ कि कंपनी ने क्या क्या क्लेम किया है और क्या क्या बताया है, और फिर मैं आपको बताऊंगी कि ये प्रोडक्ट मेरे लिए किस तरीके से वर्क किया था। Okay, so let's start with the video. So company ने क्या क्लेम करा है वो मैं अब आपको बता देती हूँ। फर्स्टली ये जो है वो है 150 ml की बोतल है और इसकी जो एमआरपी है वो है 235 रुपीज़। पर इन्होंने अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट मेंशन कर रखे हैं कि इन्होंने क्या यूज़ करा है। और गाइस अगर आप इंग्रेडिएंट के बेस पर इस प्रोडक्ट को देखना चाहेंगे तो इसके अंदर कुछ अच्छे और कुछ हार्मफुल केमिकल्स हैं। सो, ये गाइस पैराबिन कंटेंट नहीं करता है, इसमें कोई मिनरल्स नहीं है, इसके अंदर कोई सल्फेट्स नहीं है और ये क्रुएल्टी फ्री भी है। ओके, सो ये चीज़ इसकी अच्छी है कि कुछ चीज़ें इसमें इन्होंने मेंशन करी है कि वो चीज़ इसमें नहीं है। इन्होंने बोला है कि इस फॉर स्किन रिफ्रेशमेंट, और अगर आप इसकी डीप अगर वेबसाइट पर जाकर इसकी बारे में सर्च करते हैं तो उन्होंने बहुत चीज़ मेंशन करी है कि आपके स्किन को प्योरीफाई करेगा, फ्री बनाएगा, अच्छे से क्लीन करेगा, स्किन रिफ्रेशमेंट होगी, इम्प्योरिटीज हटाएगा एंड सो ऑन। फर्स्टली जब मैंने इसको स्टार्टिंग में यूज़ करा एक, तो अब मैं आपको बता देती हूँ कि ये मेरे लिए किस हिसाब से वर्क करा है। सो, दो दिन I feel good, मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर then तीन तीन चार दिन मैंने इस्तेमाल करा तब भी इसका वर्क ओके था, एक्सीलेंट नहीं था कि हाँ फेस को क्लीन कर लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। बट थिंग is कि चार के बाद पाँच छः सात दिन होते ही हो, जैसे जैसे मैं इसको यूज़ करती गई इसका इफेक्ट वॉज नथिंग, जस्ट ये आपके फेस को क्लीन कर देता है और कुछ भी नहीं। I don't feel anything on my face, मतलब कि कोई भी ना ग्लो ना रिफ्रेशमेंट कुछ भी नहीं, जस्ट कि ये एक माइल्ड Facewash है, आप इसको निकालो यूज़ करो और you are good to go, बस इतना ही था। उसके अलावा it provide nothing. मैंने बहुत अच्छे अच्छे फेस वॉशेस यूज़ करे हैं जिनको इस्तेमाल करने के साथ ही आपके फेस पे जो ग्लो होता है, जो सॉफ्टनेस होती है, वो देखने लायक होती है। इसके हिसाब से इसका वर्क बहुत ही ज़्यादा लो है, बहुत बहुत ज़्यादा लो है। और ये जब आप इसको यूज़ करते हैं ना तो क्या होता है, जब वो फोम निकलता है, आप उसको फोम को यूज़ करते हैं, आपको फेस के ऊपर ऐसा फील होता है जैसे आप सोप यूज़ कर रहे हैं, प्रॉपर सोप वाली फीलिंग आती है। मैंने इसका पपाया वेरिएंट भी यूज़ करा है, आप उसको यूज़ करके देखना, अगर आप करते हैं तो मुझे बताना। वो जो है यूज़ करते हैं तो बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होता कि मैं अपने फेस के ऊपर सोप का इस्तेमाल कर रही हूँ, बट ये बिल्कुल सोप, बिल्कुल साबुन की तरह फील होता है कि मैं अपने फेस के ऊपर साबुन यूज़ कर रही हूँ।
So guys it's not good at all. मैंने अपनी कंपैरिजन वीडियो में भी यही बोला था कि जो Good Vibes का रोज जो डीप क्लींजिंग Facewash है, जेल बेस्ड Facewash है, it works very nice, but ये foaming face wash है, it doesn't work at all. मैंने उसमें वीडियो में मेंशन करा है कि मेरा personal favourite deep cleansing one है, ये वाला नहीं है। ये बिल्कुल सोप की तरह फील होता है, इसका वर्क कुछ भी नहीं है। नॉर्मली आपके फेस को क्लीन करेगा और समटाइम्स अगर ये आपको सूट नहीं करा तो ये आपको एक्ने भी क्रिएट करेगा। I go through lots of acne, lot lots of acne because of some product. अब मेरा फेस बिल्कुल ठीक हो गया है, इसलिए लाइक मैं टू मंथ्स के बाद अब शूट कर रही हूँ वीडियोस को। अदर कुछ ऐसे प्रोडक्ट थे जिन्होंने मेरे फेस को बहुत ही ज़्यादा हार्म कर दिया था, तो वो चीज़ भी मैं आपको शेयर करूंगी कि मैंने किस तरीके से अपने फेस को ठीक किया। Facewash को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती हूँ, कुछ भी वर्क नहीं करता है, बहुत कॉस्टली है, अफोर्डेबल भी नहीं है, इसका काम भी अच्छा नहीं है और साथ में बहुत सोप जैसा फील होता है, हार्श फील होता है फेस के ऊपर। आपके फेस को फुली ड्राई नहीं करता है, बट पर्सनली मुझे ये उतना ज़्यादा पसंद नहीं आया। इससे अच्छा है कि हम कम रेट का कोई अफोर्डेबल जॉय का या निविया का कोई भी Facewash हम यूज़ कर सकते हैं जो इससे बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है और बहुत अच्छे से वर्क करता है। प्राइस के अकॉर्डिंग इसकी वर्किंग बिल्कुल भी अच्छी नहीं है और ये मेरे फेस को सूट भी नहीं करा। It cause me acnes. Okay, so इतने सीवियर एक्नेस हो गए थे, बहुत ज़्यादा नहीं है अच्छा। मैं इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूँगी। मैं इसको फाइव में से सिर्फ टू एंड हाफ रेटिंग देती हूँ बिकॉज इसकी फ्रेगनेंस अच्छी है, क्लीन करता है फेस को, बट डजेंट वर्क लाइक इसकी प्राइस के अकॉर्डिंग इसका वर्क बिल्कुल भी अच्छा और मैजिकल वगैरह कुछ भी नहीं है। It just like clean your face with soap, बिल्कुल सोप जैसी फीलिंग आती है, इसलिए मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। अगर ये अच्छे से फेस को क्लीन करता बट सोप जैसा फील नहीं होता तो तब भी मैं इसको फोर रेटिंग दे सकती थी, बट इसको यूज़ करो फेस के ऊपर तो बहुत ज़्यादा सोप फील होता है और आपका फेस बहुत ज़्यादा चिकना चिकना सा हो जाता है। मॉइस्चराइज हाइड्रेटेड रखना वाला चीज़ अलग होता है, पर वो अलग से चिकनाहट फील होती है, वो चीज़ मुझे बिल्कुल भी इसकी पसंद नहीं आई। सो मैं इसको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करती हूँ। अगर आपको रोज़ वेरिएंट ही लेना है तो आप Good Vibes का डीप क्लींजिंग Facewash आता है वो लें, foaming face wash ना लें। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चाहते हैं मैं किसी प्रोडक्ट का रिव्यू बनाऊं, उसका नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिएगा, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने की जल्द से जल्द कोशिश करूँगी। Till then bye bye, take care guys.
Hit the subscribe button and the bell icon for a daily update and notification.